हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel market ज्ञान में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं LIC के बारे में। फाइनली यहाँ पे आपको LIC के Q4 results देखने को मिल रहे हैं और कुछ ऐसे सिनेरियोज बने हैं जो कि हम लोगों ने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किए थे। एक एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, इनकम क्या है, एक्सपेंसेस क्या रही है, प्रॉफिट क्या रहा है, EPS क्या रहा है, इन सारी चीज़ों पर हम डिस्कशन करने वाले हैं। और जो मेन चीज़ अभी तक जिस पे सबसे बड़ा डिस्कशन चल रहा था कि आखिर डिविडेंड कितना मिला है, ये भी मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बताने वाला हूं। तो वीडियो पूरा देखिए, एक एक चीज़ें समझ में आ जाएगी। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, ट्राइडेंट के भी Q4 results आज ही आए हैं। मैंने वीडियो पोस्ट की, आप जाके देख सकते हो। कुछ बहुत बड़ा चेंज हुआ है इनके Q4 में जो कि आज तक किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था, आप वो जाके देख सकते हो। तो LIC में आज अगर आप देखोगे 1.81% का अपसाइड मूवमेंट आया और करीबन 836 के आसपास की क्लोजिंग आज के दिन देखने को मिली है। करीबन 829 पर ओपन हुआ था, 841 का इसने हाई बनाया और 825 का लो भी बनाया था और 836 के आसपास इसने क्लोजिंग दी, यानी कि अपने हायर साइड के आसपास ही आपको इसकी जो क्लोजिंग है वो देखने को मिली है। तो यहाँ पे अब मैं डायरेक्टली लेके चलता हूँ जो भी इन्होंने नंबर्स यहाँ पे शो करे हैं उसके ऊपर। सबसे पहली चीज़ की जो इनकम है वो कितनी निकल के आती है। अब यहाँ पे अगर आप देखो कि जब भी किसी भी इंश्योरेंस कंपनी का आप रिजल्ट्स देखते हो तो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आती हैं जिनमें आपको प्रीमियम यानी फर्स्ट ईयर का जो पहली वाली पॉलिसी है उससे कितनी इनकम आई है, रिन्यूअल प्रीमियम यानी कि जो पुरानी पॉलिसीज़ के रिन्यूअल हैं उससे कितनी इनकम आई है, सिंगल प्रीमियम यानी वन टाइम प्रीमियम कितना है। तो इन सारी चीज़ों को यहाँ पे कलेक्टिवली देखा जाए तो डेफिनेटली जो नेट प्रीमियम इनकम आई है वो आपको इस क्वार्टर में बहुत ही ज़्यादा बढ़ते हुए नज़र आई है। यानी कि प्रीवियस क्वार्टर के कंपैरिजन में अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली एक बड़ा अमाउंट निकल के आता है जो कि आपको करीबन 9762043 के आसपास था, वो अब बढ़ के 14374591 के आसपास हो गया है। और इसको आप अगर एक साल पहले सेम क्वार्टर से भी कंपेयर करोगे तो भी आपको एक अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है नेट प्रीमियम इनकम में। और यहाँ पे फिर अगर आप देखोगे इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट या फिर अदर इनकम, ये सारी चीज़ें भी देखने को मिल रही हैं। तो टोटल अगर आप यहाँ पे देखो 225 यहाँ पे आपको देखने को मिल भी रहा है। तो जो इंक्रीमेंट हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा ट्रिमेंडस नज़र आ रहा है।
करीबन 2,11,45,173 के आसपास अमाउंट देखने को मिल रहा है, जो कि पहले क्वार्टर में 1,74,58,650 था और सेम ईयर लास्ट क्वार्टर में अगर आप देखोगे 1,89,17,624। तो आप यहाँ पे देखोगे यहाँ से 2 करोड़ का अमाउंट जो है वो देखने को मिल रहा है। तो नेट इनकम जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छी खासी ग्रो करी है। अब इनकम जब ग्रो करती है आपको पता ही है हमेशा कि जो इनके एक्सपेंसेस हैं वो भी बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं तो बहुत सारी चीज़ों के एक्सपेंसेस हैं। कमीशन देखने को मिल रहा है, नेट कमीशन देखने को मिल रहा है, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस देखने को मिल रहे हैं, एम्प्लॉयज़ रेम्यूनरेशन वेलफेयर एक्सपेंसेस देखने को मिल रहे हैं, अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस देखने को मिल रहे हैं। तो डायरेक्टली शॉर्टकट में आपको बताऊं जो एक्सपेंसेस हुए हैं मैनेजमेंट के वो भी इस बारी बढ़ते हुए नजर आए हैं। यानी कि अगर आप देखोगे तो जो 14 लाख के आसपास था वो 19 लाख से भी ज़्यादा का अमाउंट हो गया है। और सेम क्वार्टर लास्ट ईयर में अगर आप देखोगे तो 16 लाख के आसपास था, जो कि अब 19 लाख के आसपास हो गया है। तो डेफिनेटली अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको जो एक्सपेंसेस है वो भी बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब केवल इनकम माइनस एक्सपेंसेस अगर आप कर दो तो यहाँ पे आपको जो प्रॉफिट है वो एक अच्छी खासी ग्रोथ दिखाती हुई नजर आ रही है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रिमेंडस तो नहीं, आप इसके अगर कैलकुलेशन करोगे तो आपको देखने को मिलेगा इनकम माइनस एक्सपेंसेस, तो डेफिनेटली एक अच्छा फिगर है और आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी इंक्रीज होते हुए नजर आ रहा है। अब यहाँ पे मेन चीज़ आती है किसी भी इंश्योरेंस कंपनी में अगर आप इनके रिजल्ट्स देखते हो तो प्रोविजंस वगैरह बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जो कि अगर आप देखोगे यहाँ भी आपको देखने को मिल रहा है provision for doubtful debt, provision for diminution in the value of investment, goods and services tax, इन सारी चीज़ों को अगर आप यहाँ पे देखोगे तो बहुत बड़ी कैलकुलेशन निकल के आती है। यानी कि बेनिफिट्स पेड कितना है, सरप्लस और डेफिसिट कितना निकल के आ रहा है, अप्रोप्रिएशंस क्या है, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं। तो मैं अब डायरेक्टली आपको जो मेन फिगर्स हैं उन पर लेके चलता हूँ। यानी कि जो आप 27th column देख पा रहे होगे, प्रॉफिट और लॉस बिफोर टैक्स। अब यहाँ पे सबसे बड़ा कैच क्या निकल के आता है, यानी कि अगर आप नॉर्मली देखोगे तो जो लास्ट क्वार्टर था उसमें आपको 26,110 के आसपास का फिगर देखने को मिल रहा है, जो कि इस बारी 2,35,349 हो गया है। तो क्या 10 गुना बढ़ गई है प्रॉफिट? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पे मेन चीज़ जो मैंने आपको बताई कि जो इनके प्रोविजंस वगैरह हैं वो अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा एडजस्टमेंट होती हैं, तो उसकी वजह से जो फिगर यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है प्रॉफिट का वो बड़ा है, ना कि आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस पे या क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इतनी ट्रिमेंडस ग्रोथ नहीं देखने को मिली है। वहीं अगर हम यहाँ पे देखें तो 2,89,589 का लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में देखने को मिल रहा था, जो कि इस बारी 2,35,349। अब लॉस भी नहीं है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो प्रोविजंस का अमाउंट यहाँ पे काफ़ी हद तक बढ़ते हुए नजर आया है। तो डेफिनेटली अगर आप जो मैंने आपको डायरेक्टली बताया, यानी कि इनकम माइनस एक्सपेंसेस आप डायरेक्टली कर दो विदाउट एडिंग एनी प्रोविजंस वगैरह, तो यहाँ पे आपको एक अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है। साथ ही क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे एक अच्छी खासी ग्रोथ है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी आपको एक अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है। सेम सिनेरियो अगर आप देखोगे तो EPS में भी देखने को मिलेगा, क्योंकि एडजस्टमेंट काफ़ी ज़्यादा हुए हैं, जिसकी वजह से अगर आप देखोगे तो EPS भी आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे करीबन 10 गुना बढ़ते हुए नजर आए, लेकिन एग्जैक्ट रियल पिक्चर ये नहीं है। तो मैंने आपको यहाँ पे टोटल आपको बता दिया है कि क्या क्या सिनेरियो बना है। अब मैं आपको लेके चलता हूँ कि आखिर कंपनी ने कॉर्पोरेट एक्शन कौन सा दिखाया है। तो कंपनी ने यहाँ पे अपने शेयर होल्डर को पहली बारी में ही डिविडेंड दिया है, लेकिन यहाँ पे जो मैंने आपको बताया था कि 2 रुपये तक का डिविडेंड मिल सकता है, उतना भी डिविडेंड नहीं मिला है। करीबन करीबन 1.5 रुपये का डिविडेंड आपको यहाँ पे देखने को मिला है और ये आपको फाइनल डिविडेंड देखने को मिल रहा है। यानी कि जितने भी शेयर्स हैं उसका मल्टीप्लाई 1.5 रुपये में आप कर लेंगे तो उतना डिविडेंड आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इवन दो एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा थी कि एक तगड़ा डिविडेंड मिलेगा कम से कम 5 से 10 रुपये का, लेकिन फिर भी मैंने आपको बताया था कि इतनी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन भी मत रखिए, करीबन 2 से 3 रुपये का डिविडेंड मिल जाए तो वो भी काफ़ी है। लेकिन वो भी अगर आप देखोगे तो नहीं मिला है, केवल और केवल 1.5 रुपये का डिविडेंड आपको यहाँ पे मिलते हुए नज़र आया है। तो अब यहाँ पे कंक्लूजन मैं निकालूँ तो नंबर्स तो LIC के आपको पता ही है अच्छे ही आए हैं, कोई बहुत ज़्यादा आपको ना तो ख़राबी ना बहुत ज़्यादा ट्रेमेंडस भी नहीं है, यानी कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है, ठीक नज़र है। ओवरऑल आपको ग्रोथ अच्छी खासी देखने को मिली है। साथ ही ये भी अच्छा है कि लिस्टिंग के पहली बारी में ही आपको यहाँ पे डिविडेंड भी मिल गया है। वो बात अलग है कि डिविडेंड इतना बड़ा नहीं है जितना शेयर प्राइस है, तो डेफिनेटली एक अच्छी चीज़ तो हो सकती है अपने शेयर होल्डर को रोकने के लिए, लेकिन अगर यहाँ पे डिविडेंड वही 5 रुपये के या 4 रुपये का भी होता तो भी एक अच्छी बात निकल के आ जाती। आपके अकॉर्डिंग नंबर्स कैसे हैं या फिर डिविडेंड कैसा है कमेंट बॉक्स में बताइए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।